तो दोस्तों, नए Shiksha Sewa Chayan Aayog के वास्तविक पृष्ठभूमि पर आने का इंतजार है। ऐसे में हम आपको बता दें, जब हम मंगलवार की सुबह की बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से खबरों में जो है वो देखने को मिला कि उत्तर प्रदेश Shiksha Chayan Aayog के गठन पर जो है वो लग सकती है मोहर। एक न्यूज़पेपर ने लिखा था कि बहुत ही भारी भरकम आयोग जो है, और वास्तव में ये है भी भारी भरकम, क्योंकि अभी तक अलग-अलग आयोग आपके जो है वो अलग-अलग जो परीक्षाएं थी, प्राथमिक की बात करें, माध्यमिक, उच्चतर माध्यमिक की बात करें, प्राविधिक की बात करें, आप वक्फ बोर्ड को लेकर के बात करें, तो सब कुछ अलग-अलग होता था। यहाँ पर अब सिंगल यही एक आयोग है जो इन चीज़ों को देखेगा। मंगलवार को मीटिंग हुई, आप सभी को भी उसका इंतज़ार था कि ऐसे में हमने भी वीडियो बनाया था कि आ, जो आयोग है उस पर मुहर आज लग सकती है, लेकिन फिर से कुछ भी गवर्नमेंट ऑफ यूपी के द्वारा जो है वो नहीं किया गया। मतलब सरकार ही पूरी तरीके से नहीं चाह रही है कि ये आयोग जो है वो अस्तित्व में आए। ये जो खबरें हैं, ये जब हम बात करते हैं कि आज लग सकती है मुहर और सारी चीज़ें, आपको भी पता है कि सब पर जो है गवर्नमेंट ऑफ यूपी या गवर्नमेंट की नज़र होती है, चाहे प्रिंट मीडिया की बात करें, सोशल मीडिया की बात करें, उन पर सभी की नज़र होती है। वो चाहते हैं कि ऐसी खबरें, ऐसी चीज़ें चलती रहें। और ऐसे में जब हम बात करते हैं अगली खबर को लेकर के, यहाँ पर जो आज की खबर में रहा कि शिक्षा आयोग का जो है ऐसे में, या फिर कल के उसमें बात करें, आ, कोई भी अता पता नहीं और जहाँ की तहाँ अटकी भर्तियाँ। यहाँ पर सवाल ये उठ खड़ा होता है कि इतने साल 2019 से बात करें, उसके बाद से कहीं ना कहीं इस आयोग के बारे में बात की जाने लगी। इधर देखने को मिला कि 12 सदस्य जो आयोग जो सदस्य हैं वो भी तय हो गए हैं, अध्यक्ष के साथ में एक अध्यक्ष और 11 सदस्य, लेकिन अभी तक कुछ भी वास्तविक पृष्ठभूमि पर नहीं आया है। टीजीटी पीजीटी की बात करें, बाकी भर्तियों जूनियर एडेड की बात करें, अगर हम प्राथमिक शिक्षक भर्ती की बात करें जो लगभग 5 साल हो चुका है देखने को नहीं मिली है। इन सभी का कल्याण ये सभी तभी देखने को मिलेंगी जब ये Shiksha Sewa Chayan Aayog आएगा। ऐसे में सवाल ये भी है कि क्या इस गवर्नमेंट से जो सरकार है उससे कुछ उम्मीद की जा सकती है? लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं एक और वीडियो में। शुक्रिया आप सभी का।